तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए 4th semester यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर के मध्यकालीन इतिहास के एमसीक्यू टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की मध्यकालीन यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री की परीक्षा लगी है, उनको ये वीडियो देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपकी परीक्षा में कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बी द्वितीय वर्ष यानी कि बी ए सेकेंड ईयर सेमेस्टर आपका फोर्थ चतुर्थ है और प्रश्न पत्र का नाम मध्यकालीन, सॉरी जो आपका सब्जेक्ट मध्यकालीन इतिहास है और जो क्वेश्चन पेपर का नाम है वो हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि लॉर्ड रिपन भारत का व्यवसाय कब, मतलब कि लॉर्ड रिपन भारत का वायसराय कब से कब तक रहा। जो लॉर्ड रिपन था एक विदेशी, तो ध्यान रखेंगे लॉर्ड रिपन भारत का जो वायसराय रहा है वो रहा है सन 1880 से लेकर अट्ठारह सौ चौरासी ईस्वी तक, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। अगला है कि लॉर्ड रिपन में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब समाप्त हुआ या फिर कब समाप्त किया, ठीक है। तो लॉर्ड रिपन में वर्नाक्यूलर जो प्रेस एक एक्ट था जो कि समाप्त हुआ था सन अट्ठारह सौ बयासी में, सही जवाब का होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि सिविल सेवा में प्रवेश की आयु जो है वो 19 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष किस वायसराय के द्वारा की गई, यानी कि जो सिविल सर्विसेज होती है गवर्नमेंट की जो वैकेंसियाँ निकलती हैं उसमें एक उम्र थी जो कि 19 वर्ष थी कि आप 19 वर्ष के हो जाएंगे तो अप्लाई कर सकेंगे, लेकिन वो चीज़ बढ़ाकर 21 कर दी गई है। और ये कौन से वायसराय के द्वारा बढ़ाई गई थी उनका नाम लिखना है, तो ध्यान रखना उनका नाम है लॉर्ड, ठीक है, लिट्टन के द्वारा ये बढ़ाई गई थी, 1921 की गई थी, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भारत में नियमित जन गणना की शुरुआत किस वायसराय के समय में कराई गई। तो ध्यान रखेंगे भारत में नियमित जनगणना की जो शुरुआत है, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, लॉर्ड रिपन ठीक है, किस समय में कराई गई थी, सही जवाब इसका हो जाएगा घा नंबर। अगला कि भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई, तो भारत में नियमित जनगणना की जो शुरुआत है वो अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी में हुई, खा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि आधुनिक भारत में प्रथम जनगणना कब हुई, तो आधुनिक भारत में प्रथम जो जनगणना है ध्यान रखेंगे अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है आप सभी के एग्जाम के लिए, भारत में प्रथम जनगणना है अठारह सौ बहत्तर में हुई, ध्यान रखेंगे। अगला है कि प्रथम कारखाना अधिनियम कब बना, तो प्रथम जो कारखाना है, ठीक है, जिनको आप लोग फैक्ट्रियाँ बोलते हैं, इसका जो अधिनियम है वो अठारह सौ इक्यासी में बना है, खा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि प्रथम कारखाना अधिनियम किस वायसराय का कार्यकाल में बना, मतलब किसके समय में बना है, तो ध्यान रखेंगे लॉर्ड रिपन के समय में बना है, खा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि श्वेत विद्रोह, ठीक है, श्वेत विद्रोह किस वायसराय के काल में हुआ, तो श्वेत जो विद्रोह था ये हुआ था जब इनका समय था, वायसराय का मतलब हो गया, ध्यान रखेंगे सम्राट बोला जाता है, ठीक है, सम्राट या फिर आ, उस समय का, ठीक है, एक तरीके से राजा भी बोल सकते हैं।
ओके, तो श्वेत विद्रोह किस वायसराय के समय में में हुआ था? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब मैंने आपको बता दिया, लॉर्ड रिपन। ठीक है, कौन? लॉर्ड रिपन, का नंबर सही जवाब। अगला प्रश्न है कि भारत में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत किस वायसराय ने की थी? ठीक है, तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, लॉर्ड रिपन ने ही की थी। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। अगला कि लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत कब की? तो लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन की जो शुरुआत है सन अठारह सौ बयासी में की थी। सही जवाब का नंबर होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किस वायसराय ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट रद्द किया? तो उस प्रमुख वायसराय यानी कि सम्राट का नाम था, ध्यान रखेंगे, लॉर्ड रिपन। सही जवाब होगा गा नंबर। इसमें लॉर्ड रिपन से जुड़े ज़्यादातर प्रश्न होंगे, ठीक है, क्योंकि लॉर्ड रिपन से जुड़े क्वेश्चन कई सारे पूछे जाएंगे, तो ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि स्थानीय स्वशासन का पिता किसे कहा जाता है? तो स्थानीय स्वशासन का जो पिता है, फादर है, वो रिपन को कहा जाता है। रिपन, रिपन को ग नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि अट्ठारह सौ बयासी में इंडियन एजुकेशन कमीशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी में इंडियन एजुकेशन कमीशन की जो अध्यक्षता है, ठीक है, जिन्होंने की थी, उनका नाम है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्जाम के लिए आ भी सकता है आपकी परीक्षा में, उनका नाम है डब्ल्यू, एक मिनट, हाँ, स्थानीय स्वशासन का पिता जो कहा जाता है रिपन को, और अट्ठारह सौ बयासी में इंडियन एजुकेशन कमीशन की अध्यक्षता की थी, उनका नाम है डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। सही जवाब गा नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि हंटर कमीशन संबंधित है किस चीज़ से? तो हंटर जो कमीशन है वो संबंधित है, ध्यान रखेंगे, आपके शिक्षा से संबंधित है। गा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि हंटर आयोग की नियुक्त कब की गई? तो हंटर आयोग की जो नियुक्त है, शुरुआत है, वो अट्ठारह सौ बयासी में की गई। सही जवाब गा होगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है कि भारत में जनगणना कितने वर्ष के अंतराल पर कराई जाती है? मतलब कि कितने दिन के बाद फिर फिर जनगणना कराना जरूरी है, फिर कराई जाती है। तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न ये भी है, दस वर्ष के बाद जनगणना कराई जाती है। सही जवाब खा नंबर होगा। अगला है कि किस वायसराय के स्थान पर लॉर्ड रिपन नियुक्त हुआ? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ठीक है। लिट्टन के स्थान पर लॉर्ड रिपन की नियुक्ति की गई थी, सिलेक्शन किया गया था, इनको सिलेक्ट किया गया था, इसलिए सही जवाब का होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि अफगान युद्ध की समाप्ति किस वायसराय के शासनकाल में हुआ? ठीक है, तो उस प्रमुख आ, आ, मतलब कि सम्राट का नाम है, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न ये भी है और एग्जाम में कई बार आ भी चुका है। अफगान युद्ध की समाप्ति किस वायसराय के शासन में हुई थी? उनका नाम है रिपन के समय में हुई थी। खा नंबर सही जवाब। अगला कि भारत में सबसे लोकप्रिय वायसराय कौन था? तो भारत में सबसे प्रिय जो लोक वायसराय यानी कि सम्राट था वो था लॉर्ड रिपन। सही जवाब का होगा। अगला है कि पंजाब विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी, ठीक है, या फिर कब हुई थी? तो सही जवाब इसका हो जाएगा अठारह सौ बयासी ईस्वी में पंजाब विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, ध्यान रखेंगे। अगला कि लॉर्ड रिपन के समय में अकाल संहिता की स्थापना कब की गई थी? तो अकाल संहिता की जो स्थापना है वो की गई थी अठारह सौ तिरासी में। सही जवाब खा नंबर होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न बता रहे हैं, ध्यान से वीडियो को देखते रहिएगा, स्किप मत करिएगा। अगला है कि इल्बर्ट बिल कब हुआ? तो इल्बर्ट बिल कब हुआ ये आपको बताना, मतलब कि इल्बर्ट बिल कब आया ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इल्बर्ट जो बिल है ये अठारह सौ तिरासी में आया, सही जवाब का होगा। अगला कि किसने कहा रिपन भारत के प्रख्यात गवर्नर जनरलों में सबसे महान और प्रिय थे? तो ये बात जो है प्रमुख हमारे देश के स्वतंत्रता संग्रामी और देश के लिए जान देने वाले मदन मोहन मालवीय जी ने कही है। सही जवाब खा नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि रिपन को भारत का उफरक की संज्ञा किसने दी है? तो वो रिपन को भारत का उफरक की जो संज्ञा है वो दी है फ्लोरेंस, ठीक है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने, ठीक है, मतलब कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल की संज्ञा दी गई है इनको, ठीक है, और ये दी है प्रमुख जो हमारे फ्लोरेंस नाइटिंगेल जी हैं, इन्होंने ही दी है। सही जवाब का होगा। अगला है कि लॉर्ड रिपन भारत का वायसराय कब बन आया, मतलब कि लॉर्ड रिपन जो है भारत का वायसराय कब बन आया, ठीक है, तो ये सन ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, 1880 में, ठीक है, बन आया, ध्यान रखेंगे। का नंबर सही जवाब। रिपन किस वर्ष वापस गया? तो रिपन जो है वो अठारह सौ तिरासी में वापस गया, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला कि रिपन को भारत का वायसराय किसके द्वारा नियुक्त किया गया? तो रिपन को भारत का जो वायसराय है वो नियुक्त किया गया था ग्लैडस्टोन के द्वारा। सही जवाब इसका का नंबर होगा। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला है कि रिपन का जन्म कहाँ हुआ था, प्रमुख प्रश्न ये भी है। तो सिंपल सा बात है, लंदन में हुआ था। रिपन का जो जन्म है वो लंदन में हुआ था। खा नंबर सही जवाब है, लंदन से आया था भारत, ठीक है। लॉर्ड रिपन का जन्म कब हुआ था, किस सन में पूछ रहा है, तो इनका जन्म 1827 में हुआ था। खा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि ग्लेडस्टन के नेतृत्व में उदार दलीय सरकार की स्थापना ब्रिटेन में कब हुई? तो ये हुई थी सन 1880 में। सही जवाब खा नंबर होगा। अगला क्वेश्चन है कि Hunter commission, sorry Hunter commission किस प्रकार की शिक्षा पर विशेष बल दिया है? तो हंटर कमीशन जो है वो प्राथमिक शिक्षा पर इसका बहुत बड़ा योगदान रहा है। इन्होंने पहली प्रायोरिटी है जो प्राथमिकता है वो प्राथमिक शिक्षा को ही दी है, इसलिए सही जवाब का नंबर होगा। प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला कि लॉर्ड रिपन का जन्म कब हुआ, ठीक है, तो लॉर्ड रिपन का जो जन्म है ध्यान रखेंगे 24 अक्टूबर 1827 को हुआ, का नंबर सही जवाब होगा।
अगला प्रश्न है कि करजन भारत का वायसराय बनकर कब आया? तो करजन जो था ये भी विदेशी था जो कि भारत में वायसराय बनकर आया था। वो भी पूछ रहा है कि किस सन में आया था, तो ध्यान रखेंगे अट्ठारह सौ निन्यानवे में आया था। ग नंबर सही जवाब होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंग भंग के बाद प्रारंभ हुआ, तो ठीक है, बंग भंग के बाद प्रारंभ हुआ था स्वदेशी आंदोलन, खा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंभ किस तिथि से हुआ था, कौन सी डेट से इसकी शुरुआत हुई थी? तो ध्यान रखेंगे बंग भंग विरोधी आंदोलन की जो शुरुआत है, प्रारंभ है, 16 अक्टूबर सन 1905 से हुई थी। ग नंबर सही इसका उत्तर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में 16 अक्टूबर 1905 निम्नलिखित कारणों में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो प्रसिद्ध है, ध्यान रखेंगे, ये प्रसिद्ध है बंगाल का विभाजन हुआ था, इसलिए ये बहुत ही प्रमुख तिथि है, मतलब कि समय है, इसलिए सही जवाब खा नंबर होगा, बंगाल का विभाजन हुआ था। अगला प्रश्न है कि 1905 में बंगाल का विभाजन किस वायसराय ने किया था या फिर किस सम्राट ने किया था? तो सही जवाब इसका हो जाएगा 1905 में बंगाल का जो विभाजन है वो लॉर्ड कर्जन ने किया था। सही जवाब खा नंबर होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है भी एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला है कि बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्ट, ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? तो सही जवाब इसका बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है। तो बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था उसका नाम था सर एंड्रूज फ्रेजर। ठीक है, सर एंड्रूज फ्रेजर यही था। ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर का नंबर इसका सही जवाब होगा, सिलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन, ठीक है, बंगाल के विभाजन के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया? तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। ठीक है, इन्हें विभाजन के विरोध में आंदोलन का नेतृत्व किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। सही जवाब का होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि निम्नलिखित में से कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक तथा या फिर एवं पूर्व तथा पाश्चात्य के मध्य एवं बेहतर संबंध का समर्थक था? ठीक है, तो उनका नाम था आर एन टैगोर। सही जवाब होगा, यानी कि रविंद्र आर आर रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, गा नंबर सही जवाब होगा। ठीक है, सही जवाब ध्यान रखेंगे। प्रश्न अगला है कि बंगाल का विभाजन मुख्यतः किया गया था किस वजह से? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे बंगाल का विभाजन जो है मुख्यतः बंगाली राष्ट्रवाद की वृद्धि को दुर्बल करने के लिए किया गया था। सही जवाब इसका हो जाएगा गा नंबर। अगला है कि लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में किया गया बंगाल का विभाजन रद्द किस वर्ष हुआ? ठीक है, तो ये हुआ था 1911 ईस्वी में रद्द हुआ था, ध्यान रखेंगे का नंबर सही जवाब। अगला कि मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसके ठीक है, किस, किसके द्वारा किया गया? ठीक है, तो मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व है वो किया था, ध्यान रखेंगे, उनका नाम है, ठीक है, चिदम्बरम। ठीक है, ध्यान रखेंगे चिदम्बरम का नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन, किसने स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इनका नाम है सैयद हैदर रजा ने स्वदेशी आंदोलन का जो नेतृत्व दिल्ली में किया था। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1905 के बनारस अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? ठीक है, तो उसके अध्यक्ष थे गोपाल कृष्ण गोखले, का नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि लॉर्ड कर्जन ने मानक्रीफ की अध्यक्षता में एक सिंचाई आयोग का गठन किया था और ये किस सन में किया था ये आपको बताना है। तो ये किया था 1901 में, सही जवाब का नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कर्जन ने एंड्रोज फ्रेजर की अध्यक्षता में एक पुलिस आयोग कब गठित की गई, मतलब कि एक पुलिस आयोग कब गठित की गई थी, किस सन में? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा 1902 में, ठीक है, गठित की गई थी, गा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि थॉमस रैली की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया गया था, किस सन में किया गया था? तो थॉमस रैली की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का जो गठन है वो 1902 में किया गया था, गा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि लॉर्ड कर्जन ने पुलिस विभाग के तहत सीआईडी की स्थापना कब की थी? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ठीक है, सीआईडी की स्थापना सन 1903 ईस्वी में की थी, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। अगला है कि भारत में कृषि इंस्पेक्टर जनरल पद के सृजन का श्रेय किस वायसराय को जाता है, किस सम्राट को जाता है? तो ध्यान रखेंगे, इसका सही जवाब हो जाएगा लॉर्ड कर्जन को जाएगा, जो कि ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, सही जवाब का होगा। अगला कि सैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए यानी कि ट्रेनिंग के लिए क्वेटा में एक कॉलेज की स्थापना किसने की थी? ठीक है, तो उनका नाम है लॉर्ड कर्जन ने की थी, सही जवाब घा नंबर होगा। अगला है कि कर्जन ने किस वर्ष यंग हस्बैंड के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल तिब्बत भेजा था? ठीक है, तो वो समय था 1904 का, गा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण किस वायसराय या फिर किस सम्राट के द्वारा कराई गई थी? ठीक है, तो उस प्रमुख सम्राट का नाम है लॉर्ड, एक मिनट, हाँ ध्यान रखेंगे, उनका नाम है कर्जन यानी कि लॉर्ड कर्जन, घ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कर्जन के समय रेलवे बोर्ड का गठन कब किया गया? तो कर्जन के समय में रेलवे बोर्ड का जो गठन है, ध्यान रखेंगे, रेलवे बोर्ड का जो गठन है 1905 में किया गया, सही नंबर का नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि प्राचीन स्मारक परिरक्षण अधिनियम 1904 किस वायसराय यानी किस सम्राट के समय में पारित हुआ था? तो सही जवाब इसका आपको बताना है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर का लॉर्ड कर्जन के समय में।
अगला प्रश्न है कि भारत का सर्वाधिक अलोकप्रिय वायसराय कौन था? तो उस प्रमुख लोक सराय का नाम था लॉर्ड कर्जन। घा नंबर सही जवाब होगा। इसी तरह हम आपको जो भी क्वेश्चन बता रहे हैं वो लगातार इसमें सही लॉर्ड कर्जन है, क्योंकि लॉर्ड कर्जन से जुड़े क्वेश्चन इस समय हम आपको बता रहे हैं। लेकिन जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो हर क्वेश्चन लगातार थोड़ी होगा, एक ही ए, प्रमुख सम्राट या फिर वायसराय से जुड़ा अलग अलग होंगे। कोई क्वेश्चन दस नंबर पे होगा तो कोई बीस पे होगा, कोई पचास पे होगा। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा फिर उत्तर दीजिएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो भारत का सर्वाधिक ठीक है लोकप्रिय वायसराय कौन था? तो आप लोग जान ही गए हैं, ठीक है, उनका नाम है लॉर्ड कर्जन। अगला क्वेश्चन है कि लॉर्ड कर्जन ने विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया? तो लॉर्ड कर्जन ने विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया था, ध्यान रखेंगे, सही जवाब होगा 1904 में, का नंबर सही जवाब होगा। अगला कि लॉर्ड कर्जन ने ठीक है मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन कब किया? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए। तो मैक, ठीक है, मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग का जो गठन है वो किया था 1900 में, 1900 में, खा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि लॉर्ड कर्जन ने भारत लोक सेवा मंडल का गठन कब किया था? तो उन्होंने किया था सन 1905 में, घ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय बनकर कब आया था, किस सन में आया था? तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न ये भी है। तो लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय बनकर आया था 6 जनवरी 1899 को, सही जवाब खा नंबर होगा, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर करीब करीब आज के इस वीडियो में आपको 50 से भी ज़्यादा, करीब करीब 60 वाट क्वेश्चन थे और उसके क्वेश्चन बताया, उसका उत्तर बताया, ठीक है। I hope आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिलेगी। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे और मैं आपको बहुत बढ़िया तरीका बता दे रहा हूँ, आप ध्यान से सुन लीजिएगा। जितने भी प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे सभी का उत्तर देकर आइएगा। माइनस मार्किंग किसी भी प्रकार की नहीं होती, तो माइनस मार्किंग के टेंशन में मत रहना, सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आइएगा। अगर आपकी हेल्प हो जाएगी थोड़ी बहुत कॉलेज की तरफ से तो अच्छी बात है, नहीं होगी फिर भी आपको सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आना, कोई छोड़ कर मत आइएगा, ठीक है। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।